प्रियांका चोपला अपने इंटरनाशनल शो क्वांटिको 3 के प्रमोशन में व्यस्थ है बुद्वार को अपने शो के प्रमोशन एवेंट के दौरान प्रियांका ब्लू रंग की डे ओनली सूट में नजर आई लेकिन इस आउटफिट में उपर की ओर नजरा रहे कट्स के कारण उन्हें सोचल मेरिया पर ट्रोल किया जा रहा है एक और जहां लोगों ने प्रियांका के आउटफिट की तारीफ की है तो वहीं कुछ लोगों ने सवाल उठाया है कि क्या वहां इस तरह के कपड़े पहनना जरूरी है कुछ ने तो सलाह देते हुए कहा कि संसकारी लोग ऐसे कपड़े नहीं पहनते तो कुछ सोचल मेरिया यूजर्स ने यहां तक कह दिया कि प्रियांका पागल हो गई है अगर वर्क फ्रंट की बात करें तो प्रियांका डारेक्टर अली अब्बास जफर की फिल्म भारत से बॉलिवड में वापसी की तैयारी में है इस फिल्म में सलमान खान उनके ही रो होंगी 2016 में उन्हें बॉलिवड में आकरी बार फिल्म जै गंगा जल में देखा गया था हाला कि वो अपने प्रोडक्शन हाउस के बैनर तले पंजाबी, भोचपुरी और सिक की भाषाओं में कुछ फिल्म में प्रिड्यूस कर चुकी है 2017 में उनकी हॉलिवड फिल्म बे वाच भी रिलीज हुई थी इसमें उनके को अक्टर इंटरनाशनल सूपरस्टार ड्वेन जॉनसन थे फिल्म में प्रियांका नेगिटिव रोल में नजर आई थी प्रियांका की दूसरी हॉलिवड फिल्म अक्किक लाइक जाक एक जून को यूएस में रिलीज होगी अभी विडियो को लाइक करें शेयर करें और अभी चानल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की चटपटी निउस देखने के लिए फिर मिलेंगे मसालेदार खबरों के साथ बाई बाई